नमस्कार मैं हूँ प्रिया आज है 7 नवंबर आए जानते हैं बिहार की 25 बड़ी खबरों को गुरु नानक देव के 550 वे प्रकाश पर्व पर निकाली गई शोभायात्रा गुरु नानक के 550 वे प्रकाश पर्व का भवे आयोजन बिहार की कटिहार जिले में किया गया है प्रदूशन फैलाने वाले 245 वाहनों की हुई जाच परताल पटना की हवा में बढ़ते प्रदूशन को नियंत्रित करने के लिए परिवाहन विभाकी और से विशेश वाहन जाच अभियान के शुरुआत की गई सुबह से देर शाम तक चले इस अभियान के दौरान कुल 245 वाहनों की जाच परताल की गई जिसमें 22 वाहनों से चलान राशी ली गई आपको बता दे प्रसाशन मोबाइल पॉल्यूशन बैन से ओन दस्पोट वाहनों की जाच परताल कर रही है पत्ना के मयंग को UPSC से मिला पांच वास्थान UPSC ने इंजीनिरिंग सिविल सेवा का फाइनल रिजर्ट की घुशना कर दी है जारी होई रिजर्ट में 494 चात्रों को सफलता प्राप्त हुई है इसमें बिहार के कई चात्र का भी चैयन हुआ है फरुखाबाद के कार्ती के को देश भर में पहला वपत्ना के कुमार मयंग ने पाचवास्थान प्राप्त किया है ग्याथोपत्ना के शिफपुरी इलाके का मयंग इलेक्ट्रिकल इंजीनिरिंग का छात्र है इस सफलता के बाद मयंग ने कहा कि उमीद है इंडियन रेलवे में एक ग्रेट का जॉब मिल जाए नारंदा का सिध्धान्थ डॉक्टर एपीजे अब्दुलकलाम अवार्ड के लिए हुआ चैयनित बिहार के नारंदा से सिध्धान्थ का चैयन डॉक्टर एपीजे अब्दुलकलाम अवार्ड के लिए किया गया है सरकारी स्कूल से पढ़े सिध्धान्थ ने दरसल 3 अगस्त को आयोजी डॉक्टर एपीजे अब्दुलकलाम अग्नाइट अवार्ड प्रतियोगिता में हिस्सा लिया था जहां से उसे इस अवार्ड के लिए चैयन किया गया है आपको बताते प्रतियोगिता में देश के 544 जिले के करीब 60,000 चात्र चात्राओं ने भाग लिया था इस प्रतियोगिता में सिधान्त का चैयन नालंदा जिले से हुआ है प्लास्टिक पर नियंतरन से आई प्रदूशन में भी कमी भागलपूर आमंतरन अभियान केंद्रिये टीम का नेत्रित्व कर रहे विंग कमांडर परंबीर सिंग ने रविवार को बताए कि प्लास्टिक ए 99 फीसिदी प्रवार रुख जाने से गंगा नदी में शुदता वापस आ रही है गंगा को साफ सुत्रा रखने के लिए लोग अग्रसर होकर काम कर रहे है ग्यातो नामामी गंगे अभियान के तहट यह दल लोगों को जागरूप करने और गंगा का जायजा लेने यहां पहुचा था इसी दोरान विंग कमांडर ने कहा कि बिश्रे चार साल में गंगा के जल में काफी शुदता आई है कानपूर में गंगा जल साफ हो गया है साथी भागलपूर में भी गंगा का पानी शुद है प्रदूशन पर नियंदर नहेतु सरकार का एक और फैसला पटना में बढ़ते प्रदूशन के मदरिजार राज्य सरकार ने बड़ा फैसला लिया है जिसके तहट अब अप्रेल 2021 से डीजल की गाड़ियों पर पूरी तरीकी से प्रतिबंध लगा दिया जाएगा पटना की छात्राओं और आम यूवतियों के साथ आए दिन बीच रास्ते में अप्रिये वाक्यों के मामले सामने आते रहते हैं इस बॉक्स में इन वाक्यों को छोड बिजरी और पानी की शिकायते ज्यादा आती हैं मुख्यमंत्री नितीश कुमार ने किया समस्तिपूर मेडिकल कॉलेज का शिलन्यास मुख्यमंत्री नितीश कुमार ने समस्तिपूर मेडिकल कॉलेज की आधा शिला रखी आपको बता दे मौके पर मुख्यमंत्री नितीश कुमार के साथ कई मंद्यों की उपस्थिती में नरगोगी में श्रीराम जान की मेडिकल कॉलेज का सिलन्यास किया गया CBSE ने निकाला 10 वी और 12 वी का प्राक्टिकल एक्जाम का शेडियूल ग्यात हो कि इस बार प्राक्टिकल एक्जाम की तारीक को 15 दिन कम किया गया है पिष्टे साल यह परीक्षा 15 जनवरी से 15 फरवरी तक चली थी लेकिन इस साल बोड परीक्षार्थियू की सुविधा के लिए बोड ने प्राक्टिकल एक्जाम पहले खत्म करने का आदेश दिय बज्री में 10% की हो سकती है बढ़हात्री सभी बढ़हात्री के प्राक्टिकल दिना की तयारी है इस प्रास्ताव पर आयोग राज के अलग अलग प्रमांडिलों में जन सुनवाई करेगा और सभी उप्बुकताओ से इस मुद्धे पर राय मश्वरा लेगा BCCI की बिहार टीम में तीन छात्रों को किया गया चैनित BCCI द्वारा आयोजित क्रिकेट टूर्णामिन में बिहार टीम में बेगुसराय जिले के तीन खिलारियों का चैन किया गया है वहीं मटिहानी प्रखंड के हांसपूर के रहने वाले हर्शिता का चैन लगातार दूसरी बार महिला अंडेट मेंडी थ्री बिहार टीम में हुआ है बार में हुए नुकसान की भरपाई के लिए बीमा कंपनी को दिये गए सक्थ निर्देश हाले में हुए भारी बारिश से लोगों को जल जमात के साथ-साथ भारी नुकसान का भी सामना करना पड़ा था अब बिहार सरकार ने बीमा कंपनीयों से बार से लोगों को हुए नुकसान के दावो को निप्टारा एक महीने के अंदर करने का निर्देश दिया है ग्यातो वित्य विभाग के प्रधान सचीफ डॉक्टर एस सिधार्थ ने सामाने बीमा कमपनियों के साथ केंद्र एवं बिहार सरकार के वरिये पताधिकारियों की बैठक में बीमा कमपनियों से इस बावत आगरह किया है नुकसान संबंधी मामलों का आकलन हर हाल में अगले एक सप्ता के अंदर-अंदर कर लिया जाए सोनपूर मेले में हाथियों की गरजना से गूजेगा हरिहर छेतर शुकरवार 8 नवंबर को विश प्रसिद हरिहर छेतर में एशिया के सबसे बड़े पशु मेले की अध्यात्मिक रूप से शिरुवात होने वाली है मेले के उधगाटिन की तयार्या जोर शोर से चल रही है मेले में सम्मिलत होने के लिए देश भर से साथु संतों का आगमन होने लगा है आपको बता दे शुकरवार को सोनपूर के पावन नारायनी तट पर सिद गजेंदर मोक्ष देवस्थान में विशाल शोभा यात्रा निकाले जाएगी शोभा यात्रा में हाथी घोड़ा एवं गाजे-बाजे के साथ बड़ी संख्या में श्रधालू शामिल होनगे पटना से वेस्चंपारन खुद की गारी से सफर करने वाला यात्रियों को लगबग 7 घंटे का सफर करना होगा 245.7 km है आरक्षन काउंटर से टिकेट लेने पर अब आएगा मेसेज रेल्वे अब आरक्षन टिकेट नियम में बदलाव करने जा रही है जिसके तहट अब रेल काउंटर से आरक्षन कराकर ट्रेन से सफर करने वाले यात्रियों की मुश्किले थोड़ी कम हो जाएंगी अभी तक चार्ट बनने के बाद यात्रियों को संबंधित फोन नंबर पर संदेश आता था मगर अगले साल से आरक्षन कराते ही मेसेज फोन पर आ जाएगा यात्रियों की मुबाइल पर मेसेज चला जाता था लेकिन आरक्षन काउंटर से टिकेट लेने पर ऐसा कोई नियम नहीं था सफर करने वाले दिन ही यात्रियों को अपने यात्रा संबंधी जानकारिया मिलती थी 8 जून को निकलेगा JEE Advance 2020 का रिजल्ट अगले साल होने वाले JEE Advance परिक्षा के रिजल्ट की तारी की घोशना कर दी गई है इस परिक्षा का रिजल्ट 8 जून 2020 को जारी किया जाएगा साथ ही JEE Advance परिक्षा 2020 के लिए IIT दिली ने सिलिबस भी अप्लोड कर दिया है Physics, Chemistry, Mathematics तथा Architecture, Aptitude टेस्ट के लिए सिलिबस आधिकारिक वेबसाइट पर अप्लोड कर दी गई है अभिर्थी Advance की वेबसाइट से सिलिबस डाउनलोड कर अपनी तयारियों में लग सकते हैं संभावित कोहरे को लेकर एक फरवरी तक कई ट्रेने हुई रद ठन में दिसंबर से जनवरी तक लगने वाले संभावित कोहरा को देखते वे रेलवे पूरी तरह सा तरक हो गया है कोहरे जैसी परिस्थिती से निपटने के लिए और यात्रियों के सफर के दौरान परिशानियों से बचाने के लिए कुछ ट्रेनों को रद तो वहीं कुछ ट्रेनों का आंशिक समापन कर दिया गया है रद ट्रेनों कोई सारी जानकारी यात्रियों को मेसेज जुआरा बताई जाएगी रज़त को रास नहीं आई नड़ा और मुख्यमंत्री नितीष गुमार को सचेत करने गये होंगे यदी सार चोडेंगे तो अंदर कर देंगे मुजफरपुर मामला और स्रिजन जैसे मामलों में फसादेंगे भाजबा जानती है कि वा जद्यू के बिना शूने है सरकारी स्कूल के सिक्षकों के लिए रहत वाली एक बड़ी खबर है आने वाले दिनों में सबी गयर सैक्षिनीक कारेों से पूरी तरह से मुक्त कर दिया जाएगा ऐसे में उनके जिम में अब सिर्फ और सिर्फ बच्चों को पढ़ाने की ही जवाब दे ही रहेगी अभी सरकारी विद्यालोग के सिक्षकों को बच्चों को पढ़ाने से अधिक मिड़े मिल तयार करने और उन्हें खिलाने का अधिक फोकस रहता है इसके अलावा मतदान सूची तयार करके जनगरना आधी भी लगाया जाता है पटना के खादी मौल ने पहले ही दिन तोड़ा रिकॉर्ड पटना खादी मौल ने उधघाटन के बाद ही 13,00,000 की बिकरी कर एक नया रिकॉर्ड दरज किया है खादी मौल में ऐसे रिस्पॉंस की उम्मीद वुद्योग विभाग को भी नहीं ती पहले ही दिन पट्टा के लोगों ने खादी मॉल को लेकर जबर्दस उत्सा दिखाया मुख्यमंत्री नितीश कुमार द्वारा जैसे ही मॉल का उधगाटन किया गया वैसे ही लोगों की भीर खरीदारी के लिए खादी मॉल पहुचने लगी आपको बता दे खादी मॉल में हर तरह के सामान की विक्री हुई है लेकिन सबसे जादा विक्री खादी के कपड़ों की हुई है बिहार विधान मंडल का शीद कालीन सतर 22 से 28 नवंबर तक यार सरकारी से गल्प पेश किये जाएंगे गोपाश्टी मेले में जुड़ी श्रधालू की भीर प्रकण मुख्यालिस्ति श्री शंकर गौशाला परिसर में मंगलवार से तीन दिवसिये गोपाश्टी मेले में सम्मलित होने बड़े तादाद में श्रधालू एक टाओर है गुपाश्री मेला के तहट सोमवार की संध्या में गौशाला के चरवाहा नागवा मंडल में देखरेक एवं पंडित के सानिधे में काफी भक्ती भावना से पूजा अर्चना कर मंदिप परिसर में भगवान श्री कृष्ण एवं गौ माता की प्रतिमा स्थापित कर दी गई थी गौधन की रक्षा एवं व्रिधी की कामना को लेकर प्रखन छेत्र के भारी संख्या में पशिपालक यहां स्थापित किये गए अब आई ये जानते हैं मौसम का हाल क्यामूर मुंगेर दर्भंगा गया किशनगंज लखी सराय मधुबनी मुंगेर पटना पूर्णिया बेगुसराय भागलपूर अररिया बांका शेकपूरा सीता मढ़ी जमूई कटिहार मध्यपूरा नालंदा नवादा सहर्जा समस्तिपूर सुपॉल में सुबह में धुन के साथ दिन भर हल्की धूप के साथ मौसम सामाने रहेंगे इस इतिहासिक टेस्ट के बारे में पूछा जाए प्रस्ताव में लिखा है कि टेस्ट मैट्स के पहले और दूसरे दिन भारत के सभी पूर्फ टेस्ट कप्तानों को बुलाए जाए सभी पूर्फ कप्तान मैदान में मौजुदा कप्तान विराट कोहली और बाकी की टीम के साथ साथ बाकी के अतीतियों के साथ राश्रगान में खड़े हूँ पूरे दिन पूर्फ कप्तान बारी-बारी से गेस्ट कमेंटरेटर के तौर पर आएंगे और अपनी टेस्ट इतिहास का एहम पल्स आजा करेंगे अगर आप क्रिकेट प्रेमी हैं तो हमारे बिहारी न्यूज आपके लिए एक नया यूट्यूब चानल लेकर आरा है जिसका नाम है चकदे क्रिकेट तो क्रिकेट से जोड़ी सारी जानकारियों से अबडेटे रहने के लिए हमारे नई यूट्यूब चानल चकदे क्रिकेट को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा धन्यवाद